अब की बार वीडियो काफी दिनों के बाद बन रही है I think 15-16 दिन तो हो गए होंगे because everyday is not same सबकी लाइफ में ups and down लगे रहते हैं मेरा भी वही सीन है जब प्राबलम साती है तो एक साथ बहुत सारी आ जाती है कहते है ना उपर वाला जब भी देता देता चपर फार के तो वही है बहुत सारी प्राबलम एक साथ आ जाती है वो भी बीना बुलाए that's why I was not table to make the block मैंने सोचा खुद को stable करो फिर वीडियो बनाएंगे क्योंकि यूटूब पे आके रोनेस कोई फायदा है नहीं और वीडियो शूट कर भी नहीं सकता था क्योंकि मोबाइल डेमेज हो गई थी एपपल वाले यार मस्त चूना लगा रहे हैं साफ्टवेर दे रहे हैं अपडेट करने को अपडेट करते ही डिस्पले चली जा रही है और डिस्पले चेंज कराने का कोश्ट इतना है कि जित और आइटिंक मैंने उस दिन मॉनेटरी पॉलिसी का चैप्टर पढ़ा था यही प्राब्लम होती वीडियो शूट करो तो तिन चार दिन बाद वाइस ओवर करो भूल जाता है कि पढ़ा क्या था एकॉनमी था एकॉनमी मेरे दो तीन चैप्टर रहे गए हैं आज बजट भ हाँ पर लगाएंगे वाकि मैंने गिववे लाइस्ट वीडियो में करा था तीन दिन में थे इस वीडियो में बता दे रहा हूं तो यूप्य सी इंगलिस मीडियम में थे परमेसवर महराष्टरा के जिनों ने बुक रिसीव करी थी और वह मैंने पासल कर दिया था तो दो इंदिर में उन्हें मिल गया था बाकी उपेसी हिंदी मीडिया में राहुल सोनी विनर थे जेई नीट कटेगरी में हेट संगवी इन्होंने एक वीडियो भी बेजा था इससी कटेगरी में थे अर्मान वर्मा और लास्ट कुश्चन जो एक था मेरे वीडियो से ही उसके विनर थे महमधुल इसलाम सबको प्राइज मनी मैंने सेंड कर दिया था तो साड़े साथ बय तक सेसन कंपलीट हो गया है जिम चलते हैं प्री वर्काउट हमारे रहेगा एक ब्लेक कॉफी और ब्राउन बेट केला नहीं खा रहा हूं कि क्यों भी रिसेंटली जुखाम हुआ था फिर से नहीं करना है नौ बज़े तक एक्सरसाइज कंपलीट करने के बाद हम सब लोग चले गए थे जूस पिने के लिए अनार का जूस और उसके बाद वापस आते नहीं मैंने नास्ता बनाने के लिए समान लिया ब्राउन ब्रेट और तीन अंडे आज दू सुबह में नहीं लिया था साम में लियाओंगा क्योंकि सुबह में जूस पी लिया तो वैसे ही जादे भूक थी नहीं और नास्ते में मैंने सीम्पल बनाया था अंडा और ब्रेट रात में चना भी लाके मार्कें ने तो फिर कल जाके मार्केट से सारे समान लियाओंगा फल भिलाना है चना खतम हुआ पड़ा है बदाम खतम हुआ सब कुछ खतम रासन में सब कुछ खतम है तो 10 बय तक नास्ता कम्प्लीट कर लिया था साड़े दस वच तक नहा भी लिया था अप जल्दी से रेडिये हो लेते हैं बूक रख लेते हैं और लेपь पूप भी रख लेते हैं क्योंकि एक-ब्रीडियो देखना रहता है ओके तो अभी 11 बजने वाले और जल्दी से निकलते हैं फरवरी में, interim budget का simple मतलब यह है कि जिस साल center में election होने माले रहते हैं, उसी साल यह निकाला जाता है, ताकि government country का पूरा expense उठा सके, और election के बाद अगर कोई दूसरी government बनती है, तो फिर general budget निकालेगी, नहीं तो फिर अगर यही government बनती है, तो फिर यही निकालेगी फिर से, त budget का मैं यह summary देख रहा था, कुछ highlight points में देख रहा था, यूटूब पे, ताकि better understanding हो सके, उसके बाद फिर मैं अपना session इस्टार्ट किया, ग्यारा बच के 15 मिनट से, और यह एक घंटा सवा घंटा लगेगा, 10-12 pages की यह एक book है, करोल बाक से ले आया था, I think 10-20 उर्पे का था, Vision IS का यह summary है, तो इसे जल्दी से complete कर लेते हैं, उसके बाद फिर अपना next session लगाएंगे, तो दिसा publication की तरफ से एक book आई है, उसे जल्दी से review कर लेते हैं, तो यह है दिसा publication की 101 Speed Test on New Pattern, UPSC, IAS, Prelims के GS Paper 1, यह book तीन पार्ट में divided है, फर्स्ट पार्ट में 9 section हैं, जैस Science, Science and Tech, Environment, General Awareness and Current Affair, and these are further divided in 92 topics, सभी test new pattern, MCQs and MSQs form में दिये गए हैं, part 2 में 9 sectional test हैं, and part 3 में 2 full length GSK test दिये हैं, इस book में total 2200 plus question दिये गए हैं, in the form of 101 test, जिसे solve करने से speed बड़ेगी, strike rate भी बड़ेगा, और at the end score में भी improvement होगी, और second book है, super 10 mock test series for UPSC IS prelims GS paper 1, इसमें GS paper 1 के 10 full length mock test with detailed solution दिये गए हैं, जो की complete GS levels को cover करते हैं, और previous year question के trend के, according this book contains newly designed MCQs and MSQs, based on what happening in social, economic and political climate of India, and this book can improve your score in prelims up to 20%, यह book हिंदी में भी available है, अगर आपको इन में से कोई भी book purchase करनी हो, तो description में मैं link देदूँगा, वहाँ से purchase कर लेना, तो यह budget summary मुझे complete करने में डेड़ घंटे लग गए, बहुत important topics नहीं थे, उसके बाद मैंने दूसरा सेसर नहीं start किया, environment का, जो कि मैं संकर IS वाली book से ही पढ़ आँ, और इस book मे हो, तो ऐसे चीजों से बचना बहुत जरूरी है, कि फालतू चीजे ना पढ़ा जाए, और जो important हो, वही पढ़ा जाए, इस session में मैंने दो छोटे-छोटे topic उठाय थे, aquatic ecosystem और protected area network, और मैंने डेड़ बज़े तक यह session complete कर लिया था, उसके बाद फिर मैं अब चलता हूँ lunch क करने के लिए, और सुबह में इतना हैवी नास्ता किया भी नहीं था, फिर भी पता ने क्यों, दो पर में मुझे भूख बहुत कम लगी थी, इसलिए मैंने कहा, अज पूरे खाना नहीं लगाओ, सिर्फ एक सिंपल एक पराथा, थोड़े से सबजी लगा तो बस, आदे घं दूसरा था, क्लाइमेट चेंज, यह दोनों बड़े बड़े टापिक हैं, इसमें धाय तीन घंडे तो लगी जाएंगे, ओके तो अभी लाइबरेरी की बात करें, तो मैंने ये लाइबरेरी छोड़ दिया था, ये पुरानी वाली लाइबरेरी ही है, लेकिन सीट दूसरी को बेस पसंद है, उपर लाइबरेरी में हमको बजट पसंद है, तो कैसे काम चलेगा, तो इसलिए वहाँ भी नहीं गया, और एक और लाइबरेरी मैंने देखा था, पटेल नगर में थोड़ा दूर पर था, वहाँ बेस्मेंड पर था, वहाँ तो एक दो लोग मुझे पै पसाओ, दिन में दुबारा आने के हिम्मत नहीं होगी, इतना दूर था, तो इसलिए मैं वापस पुरानी लाइबरेरी में आया, यहाँ पर सीट मिल गई, और यहाँ पर कंस्ट्रक्शन काम चल रहा था, वह कंप्लीट हो गया है, तो यहाँ पर कोई प्राबलम नहीं है, इसलिए फिर मैंने यही पर चूज कर लिया, ओके तो पांच बे तक यह सेशन हमारा कंप्लीट हो गया था, दो पहर वाली भूक अब साम में लग रही है, इसलिए चलते हैं रूम पे और दूद भी ले चलते हैं, दूद बरेट खाएंगे और उसके पर फिर वापस और यह देखो इसे मीठा दूद पसंद है, यह पी नहीं रहा है, जब इसमें बॉन बीटा छोड़ दूँगा तो यह पीना सुरू कर देगा फिर यह देखो, और जितना पी रहा है उसे जदा गिरा रहा है, साप कौन करेगा भी से, पूरे दिन में 15-20 बार मेरे फ्लोर प इसमें अगें इन्वार्मेंट ही मैं पढ़ने वाला हूं, और इस सेसर में मैंने पढ़ा था, Environment Impact Assessment और दूसरा मैंने पढ़ा था, Climate Change Organization, उसके बाद मैंने पी बाइक की लगाना सुरू किया था, इस टैटिक वाले जो कृश्टीन थे वह तो बन जा रहे थे, लेकिन Economy हो गय environment का वो मैंने पढ़ा नहीं है अभी क्योंकि पीटी 35-45 के मैं भरोसे हूँ अभी और environment का आइधिंक अभी नहीं आए है, quality economy का आगया है, quality का तुम्हें ले आया हूँ market से वो मैं पढ़ ढ़ा हूं अभी, तो अभी जो environment के latest stress शिरिज बन रहे हैं वो question current affair complete करने के बाद ही solve होंगे तो ये session मैंने 9.5 बे तक complete कर लिया था अब चलते हैं room पे और रास्ते से ही खाना ले चलेंगे dinner और अभी 9.25 हो गये थे और रास्ते से ही मैं ले लिया सबजी और रोटी जादे भूख थी नहीं simple रोटी थी और आलू और स्वयबीन की सबजी थी तो 10 बे तक dinner complete कर लिया था आदे घंटे rest करने के बाद 10 बे से last session हमारा रहेगा news analysis का जिसमें मैंने थोड़े से notes भी बनाये थे और बाकी current affair के लिए जो 2023 का है जून से दिसंबर तक का वो PT 365 पे मैं पूरा depend हूँ और politics में ले आया हूँ वो पढ़ रहा हूँ और डेली जो current affair चला है वो news analysis से मैं देख रहा हूँ कभी कभी news paper से पढ़ रहा हूँ simple है बस साड़े 10 बजे से लेके आदे घंटे का ही से संता 11 बे तक ये complete हो गया था तो ये वीडियो बस यहीं पे करते हैं and I hope आपको अच्छा लगा हो अच्छा लगा हो तो लाइक करना बाकी चैनल को subscribe Thank you so much for watching Bye Bye